नमस्कार मित्रों, मैं आचार्य प्रमोद उपाध्याय अपने इस कार्यक्रम में आप सभी का पुनः हार्दिक स्वागत करता हूँ। आप सभी के समक्ष उपस्थित हूँ। मैं आज मासिक राशि फल के साथ बात करेंगे कर्क राशि वालों का मई का महीना किस प्रकार का फल देने वाला है। सबसे पहले नज़र डाल लेते हैं ग्रहों की स्थिति किस तरीके की रहने वाली है। चंद्रमा जो कि परिवर्तित होते रहते हैं हमेशा, उनको कर्क राशि में ही विराजित किया गया है। वहीं पर धनु राशि में केतु ग्रह विराजमान रहेंगे। मकर राशि में मंगल, गुरु एवं शनिदेव विराजित हैं। सूर्य और बुध का जो योग है वह मेष राशि में विराजमान रहेंगे। वही शुक्र वृषभ राशि में है और मिथुन राशि में राहु ग्रह विराजमान रहेंगे। ये तो ग्रहों की स्थिति की बात हो गई। प्रारंभ करते हैं कि यह महीना किस तरीके का फल देने वाला रहेगा। सबसे पहले आपका मन इस महीने थोड़ा सा विचलित हो सकता है, स्पेशली जब शुरुआत का दौर होगा उस समय थोड़े से आप परेशान हो सकते हैं और कंफ्यूजन की स्थिति हो सकती है आपके मन में। वहीं आप किसी भी तरीके के डिसीजन को लेने में आप सामंजस्य भरी स्थिति में रहेंगे कि होगा या नहीं होगा, कर पाऊंगा या नहीं कर पाऊंगा, इसलिए ऐसी स्थिति दिखाई दे रही है। इसलिए आपको सावधानी बरतते हुए किसी भी कार्य को निर्णय लेते समय बहुत ध्यान रखने की आवश्यकता रहेगी। धन की स्थिति की बात कर लेते हैं और साथ ही साथ में कुटुंब की स्थिति को देख लेते हैं। तो यहाँ पे कुटुंब का इस समय आपको भरपूर सहयोग प्रारंभिक समय में मिलेगा। वही पैतृक संपत्ति से जुड़ा हुआ अगर कोई भी विवाद आपका चल रहा है काफ़ी समय से, उस विवाद से रिजल्ट के तरफ आप बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं। किसी आपके कुटुंब के बीच के ही व्यक्ति के मध्यस्थता से यह कार्य आपका सिद्ध होगा। वहीं आपके वाणी से लोग जहां पहले कुछ समय से प्रभावित नहीं हो रहे थे, वही इस महीने में प्रभाव की स्थिति बहुत बेहतर दिखाई दे रही है। नेत्र जनित कोई समस्या अगर आपकी थी पहले से, अगर आपके नेत्रों में कोई प्रॉब्लम था तो उस समस्या से आप निकलेंगे। नेत्र रहित, नेत्र जनित जो रोग है उससे आप छुटकारा प्राप्त करने में भी इस महीने में कामयाब रहेंगे। धन की स्थिति भी लगभग अच्छी दिखाई दे रही है, लेकिन जब गुरु ग्रह वक्री होंगे 11 महीने से तो वहाँ से थोड़े से संभल कर चलने की आवश्यकता आपको रहेगी। यहाँ पे एक चीज़ और आपको बता दूं कि पराक्रम की जो स्थिति है वह बेहतर दिखाई दे रही है। बुद्धि के प्रयोग से आप निरंतर आगे बढ़ने का प्रयास करेंगे और उसमें सफल भी रहेंगे। इस महीने में भाई बहनों का भी भरपूर सहयोग आपको प्राप्त होगा, जिससे कि आपकी स्थिति बहुत बेहतर हो जाएगी। नए नए अप्रोच डेवलप हो सकते हैं, स्पेशली काम काज के दृष्टिकोण से अगर देखा जाए तो।
आपके जीवन के अंदर एक बेहतरीन और कंफर्टेबल लाइफ के तरफ आप बढ़ेंगे। यहाँ पे किसी भी तरीके के बड़े इन्वेस्टमेंट के तरफ अगर आप आगे बढ़ रहे हैं तो यह महीना आपके लिए उपयुक्त रहेगा। यानी कि इस महीने में अगर आप इन्वेस्टमेंट करते हैं तो यह लॉन्ग टर्म के लिए बेहतर लाभ आपको दे सकता है। इस समय आपके कुछ मित्र होंगे जो आपको बेहतर राय देंगे और उनके रायों को मानकर अगर आप आगे बढ़ते हैं तो आपके लिए बहुत ही सफ़र बेहतर हो सकता है। साथ ही साथ में आगे बढ़ते हैं, देखते हैं कि स्थिति विद्यार्थियों के लिए किस तरीके की रहने वाली है इस मंथ में। तो यहाँ पे आपको बता दूं कि विद्यार्थियों के लिए थोड़ा सा तनावपूर्ण समय हो सकता है, इसलिए थोड़ा सा सोच समझकर एफर्ट लगाकर आगे बढ़ने की आवश्यकता रहेगी। साथ ही साथ में जो लोग संतान से किसी समस्या को लेकर बहुत ज़्यादा परेशान हैं उनको इस महीने में थोड़ी सी सावधानी बरतते हुए आगे बढ़ने की ज़रूरत रहेगी, अन्यथा मामला बिगड़ सकता है। प्रेमी जोड़ों के लिए भी यह जो समय है यह थोड़ा सा टफ दिखाई दे रहा है, इसलिए सोच समझकर किसी भी तरीके का वाद विवाद आपस में था अगर उसको सुलझाने का प्रेम से प्रयास करने की आवश्यकता है इस महीने में। अब देख लेते हैं रोग और शत्रुओं की क्या स्थिति है। आकस्मिक शत्रुओं में वृद्धि हो सकती है, लेकिन आप अगर सावधानी पूर्वक आगे बढ़ते हैं तो शत्रु चाहते हुए भी आपका कुछ बिगाड़ नहीं पाएंगे। इस बात का विशेष ख्याल रखें। आपने अगर कर्ज ले लिया है किसी से और वह कर्ज आपका चुक नहीं रहा है तो इस महीने में उसकी भी स्थिति में बेहतर, बेहतरी नज़र होती प्राप्त आप कर रहे हैं और उसके साथ साथ में आप उस कर्ज को चुकाने के रास्ते भी लगभग आपको दिखाई देने प्रारंभ हो जाएंगे। साथ ही साथ में आपके कोर्ट कचहरी से संबंधित कोई मामला अगर चल रहा था और उससे आपकी परेशानी बहुत ज़्यादा बढ़ रही थी, वहाँ से भी कोई रास्ता अगर आपको दिखाई नहीं दे रहा था, इस महीने में कोई ना कोई रास्ता आपको मिलेगा, कोई मददगार खड़ा होगा जिससे कि आप विजय की तरफ आगे बढ़ सकते हैं। एक बात का विशेष ख्याल रखना होगा, और आप शादीशुदा हैं, स्त्री हो या पुरुष, तो प्रेम संबंध को दोनों के बीच में बेहतर बनाकर चलने का प्रयास आपको निरंतर करने की आवश्यकता रहेगी, अन्यथा दोनों में विच्छेद होने का पूर्णतः योग दिखाई दे रहा है। यानी कि दोनों में कहीं ना कहीं वाद विवाद की स्थिति उत्पन्न हो सकती है, जिससे आपकी जो समस्याएं हैं वह बढ़ेंगी, जिससे आपका जो घरेलू जीवन है उसमें भी कई सारी समस्याएं खड़ी हो सकती हैं। इसलिए समझदारी के साथ छोटी मोटी समस्याओं को भुलाकर बिल्कुल प्रेम संबंध की स्थापना करना चाहिए। अगर आप पार्टनरशिप करना चाहते हैं किसी से या फिर पार्टनरशिप किया है आपने पहले से बिजनेस व्यापार के दृष्टिकोण से, तो वहाँ पे कुछ स्थिति बेहतर होकर निकल कर आ रही है, जिससे व्यापार में लाभ की स्थिति तो बन रही है, लेकिन वहाँ पे दोनों के बीच में मानसिक स्थिति में मतभेद ना हो, इस बात का विशेष ख्याल रखते हुए आपको आगे बढ़ने की आवश्यकता इस महीने में रहेगी।
वहीं विवाह के दृष्टिकोण से अगर देखा जाए, जिन लड़के और लड़कियों का विवाह नहीं हो पा रहा है या किसी न किसी समस्या की वजह से रुक रहा है, तो यहाँ पे कुछ बेहतर अपॉर्चुनिटी निकल कर आपके लिए आ सकती है। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से यह समय आपके लिए थोड़ा सा मिला जुला दिखाई दे रहा है, इसलिए स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से आपको बहुत ध्यानपूर्वक आगे बढ़ने की आवश्यकता रहेगी और साथ ही साथ में आपको वाहन चलाते समय सावधानी बरतना बहुत ज़रूरी रहेगा इस महीने में। किसी चीज़ का बहुत दिनों से अगर आप खोज कर रहे हैं और विशेष करके कंस्ट्रक्शन के फील्ड से आप बिलोंग करते हैं तो वहाँ पे आपको बहुत हद तक लाभ की स्थिति दिखाई दे रही है। नीच भंग राजयोग लगा हुआ है, जिससे कि यहाँ पे भाग्य की स्थिति 50 प्रतिशत आपके फेवर में है, लेकिन गुरु ग्रह के वक्री होने के बाद स्थिति थोड़ी सी आपके पक्ष से निकलती हुई दिखाई दे रही है 11 मई के बाद से, तो वहाँ पे थोड़ा सा सावधानी पूर्वक आपको स्टेप लेना चाहिए कोई भी कार्य करते समय। जो लोग उच्च शिक्षा के लिए दूसरे राज्य में जाना चाहते हैं उनके लिए थोड़ी सी बेहतर अपॉर्चुनिटी यहाँ निकल कर आ रही है। पिता के साथ बेहतर संबंध स्थापित होंगे। अगर पहले से कोई वाद विवाद आप दोनों के बीच में चलता रहा है, वह सुलझने की पूर्णता स्थिति बनी हुई है इस समय। साथ ही साथ में जो लोग सरकारी नौकरी के लिए अग्रसर हो रहे थे या फिर निरंतर प्रयास कर रहे थे और उसमें कहीं ना कहीं असफलता ही हाथ लग रही थी, तो सफलता की तरफ आप इस महीने में जाते हुए दिखाई दे रहे हैं। या फिर जो लोग सरकारी नौकरी में हैं वो और भी सफल होकर आगे इंक्रीमेंट या प्रमोशन की तरफ बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं। पिता की सलाह आपके लिए रामबाण का काम कर सकता है, इसलिए पिता से सलाह लेकर ही आगे बढ़ने की ज़रूरत है और पिता का आशीर्वाद भी आपके लिए पूर्णतः लाभदायक सिद्ध होगा। सोर्स ऑफ इनकम की बात करते हैं, वहाँ पे अगर सोर्स ऑफ इनकम के दृष्टिकोण से देखते हैं तो बड़ा ही शुभ समय आपके लिए दिखाई दे रहा है। पिछले कुछ समय से फाइनेंशियल कंडीशन को लेकर आप बहुत ज़्यादा परेशान थे, वहाँ से आप निकल नहीं पा रहे थे या फिर उसके अंदर कहीं न कहीं कोई वृद्धि होता हुआ नज़र नहीं आ रहा था, तो वृद्धि के तरफ आप इस महीने में बढ़ते हुए काफ़ी हद तक दिखाई दे रहे हैं। आकस्मिक कुछ धन लाभ के भी योग इस महीने में आपके लिए बनेंगे। कुछ लंबी यात्राएं भी आपकी हो सकती है और वह यात्रा आपके लिए सुखद समाचार लेकर आने वाला रहेगा। तो मित्रों, मुझे आशा है कि मेरा यह कार्यक्रम आप सभी को पसंद आया होगा। तो मेरे इस चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को अधिक से अधिक लाइक और शेयर करें, बेल आइकन को दबाएं जिससे नई नई जानकारी आप तक पहुंचती रहे। मित्रों, पूरा देश इस समय कोरोना वायरस से जूझ रहा है। आप सभी लोगों का महत्वपूर्ण योगदान इस कोरोना वायरस की लड़ाई में एक अहम भूमिका निभा सकते हैं। आप स्वयं भी सुरक्षित रहिए घर पे और दूसरों को भी सलाह दें कि वो भी घर में रहकर और इस महत्वपूर्ण लड़ाई में अपना पूर्णतः योगदान प्रदान करें। साथ ही साथ में मित्रों, यदि आप अपने व्यक्तिगत जीवन में किसी समस्या को लेकर बहुत ज़्यादा परेशान हैं या फिर अपने जन्म कुंडली का विश्लेषण करवाना चाहते हैं तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं और उसके लिए आप हमें व्हाट्सएप कमेंट के माध्यम से या फिर ईमेल करके अपॉइंटमेंट लेकर और उस समस्या का काफ़ी हद तक आप समाधान प्राप्त कर सकते हैं। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। नमस्कार।